हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ all time favourite recipe kaju katli, केवल दो चीज़ों के साथ। ये दिखने में जितना ब्यूटीफुल है, खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी है और बनाना उससे भी ज़्यादा आसान। इसे आप मुंह में डालते साथ ये मुंह में एकदम घुल जाता है। तो ऐसी tasty and healthy easy kaju katli की रेसिपी आज हम बनाएंगे। इसके लिए मैंने 250 ग्राम काजू लिया है, ये वज़न में 250 ग्राम है और मैं आपको कप से भी इसे मेज़र करके दिखाती हूँ। कप से अगर इसे मेज़र करेंगे तो ये दो कप है। तो यहाँ पे दो कप काजू है। काजू डालकर इसे हम ग्राइंड करेंगे। अगर आप काजू फ्रिज में स्टोर करके रखते हैं और वो एकदम ठंडा है तो इसे थोड़ा सा आप धूप में रखिए, अदरवाइज़ हल्का इसे भून लीजिए ताकि इसका जो गीलापन है, नमी है, वो निकल जाए। अभी मैं इसे ग्राइंड कर रही हूँ। ग्राइंड करते समय भी हमें ध्यान देना है, जस्ट हल्का घुमाना है, बहुत ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है। तो इसे मैंने सिर्फ 20 सेकंड के लिए ग्राइंड किया है। अब ये ग्राइंड हो गया, इसे हम छानेंगे। बिना छाने भी बना सकते हैं, बट छानने से जो हमारी काजू कतली है वो इवनली एक जैसी बनेगी, कहीं मोटी, कहीं दरदरी या कहीं चिकनी ऐसी नहीं रहेगी, इसलिए छानना ज़रूरी है। तो अभी मैं इसको छन्नी में डाल रही हूँ, छन्नी में डाल के छान रही हूँ। छान के अगर इस तरीके से बनाएंगे तो ये एकदम वैसे बनेगी जैसे हम लोग मार्केट से ख़रीदते हैं। अभी मैं इसको छान रही हूँ। छानने के बाद इसमें जो ये बचा हुआ है मोटा, इसको हम लोग अलग कर लेते हैं। इसको हम लोग किसी अदर रेसिपी में या किसी और चीज़ में डाल के यूज़ कर सकते हैं। अभी जिस कप से मैंने काजू लिया है उसी कप से मैं शक्कर ले रही हूँ। तो कप से एक कप से मैं थोड़ा सा कम ले रही हूँ, क्योंकि छानने के बाद हमारा जो थोड़ा सा काजू बच गया था उस वजह से, और अगर आपको एकदम ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप पूरा एक कप भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, पानी डाल के इसकी चाशनी बना रही हूँ। चाशनी हमें एक तार की चाशनी बनानी है। अभी मैंने इसको एकदम अच्छे से पका लिया है। पकने के बाद इसे चेक करते हैं। अगर ये एक तार की चाशनी बन गई है तो हमारी चाशनी बन के रेडी है। एक तार की चाशनी बनी है, इसे मैं अभी इसमें डाल रही हूँ काजू का पाउडर, जिसे हमने ग्राइंड करके छान लिया था। अभी मैंने काजू का पाउडर डाला है। डालने के बाद अब हम इसको कंटिन्यूसली मिक्स करेंगे और ध्यान रहे गैस का फ्लेम स्लो होना चाहिए, एकदम लो। अब इसे हम लोग लगातार मिलाएंगे। अब आप देख सकते हैं थोड़ी देर में ये इस तरीके से थिक हो गया है। हमें ऐसे ही इसको मिक्स करते हुए धीमी आंच पे पकाना है, नहीं तो ये नीचे कढ़ाई में लग जाएगा। अब थोड़ी देर बाद आप देख सकते हैं ये गाढ़ा हो गया है। तो इस स्टेज पे हम लोग इसमें एक टीस्पून घी डालेंगे। घी डालने से ये पैन में नहीं चिपकेगा और इसको पकाने में आसानी होगी। अगर आप इसे वेगन रेसिपी बनाना चाहते हैं तो आप घी डालना स्किप कर सकते हैं। घर में जो भी आप ऑयल यूज़ कर सक करते हैं वो एक टीस्पून ऑयल डाल सकते हैं, सरसों तेल छोड़कर।
अब मैं इसको अच्छे से मिक्स किया, आप देख सकते हैं ये एकदम अच्छे से पक गया है, साइड से थोड़ा घी भी छोड़ रहा है। तो यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ एक teaspoon rose water. Rose water की जगह आप इलायची भी कूट के डाल सकते हैं, बट मुझे काजू कतली में काजू का ओरिजिनल फ्लेवर अच्छा लगता है, इसलिए मैं इलायची नहीं डाल रही हूँ। आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं। अब थोड़ा सा बैटर लेकर हम लोग प्लेट में डालते हैं और इसका बॉल बनाएंगे। अगर इस तरीके से बिना चिपके ये बॉल बन रहा है तो गैस का फ्लेम ऑफ करना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना, नहीं तो ये पूरा घी छोड़ना स्टार्ट करेगा और काजू कतली का टेस्ट अच्छा नहीं रहेगा। अभी मैं एक बार मिक्स करके गैस का फ्लेम ऑफ कर दे रही हूँ। जब ये थोड़ा सा नॉर्मल हो जाएगा उसके बाद एक बटर पेपर या पॉलीथीन शीट लेकर उसके ऊपर आप थोड़ा सा घी लगा देना, या फिर आप रोलिंग बोर्ड भी यूज़ कर सकते हैं जिस पे हम लोग रोटी बनाते हैं, बट उसको भी आप घी से ग्रीस कर लेना। उसके बाद इस तरीके से हम लोग काजू कतली का जो बैटर है वो डाल देंगे, स्पैचुला से थोड़ा स्प्रेड करेंगे, उसके बाद फिर से बटर पेपर से कवर करेंगे। अगर आप, अ, जो रोलिंग बोर्ड है जिस पर रोटी बनाते हैं उसके ऊपर भी अगर आप बेलोगे तो ऊपर से पॉलीथीन कवर करना, उसके बाद बेलना, नहीं तो वो बेलन में चिपक जाएगा। अब आपको काजू कतली जैसी रखनी है, मोटी पतली, उसके अकॉर्डिंग आप इसे बेल लेना। बेलने के बाद अब इसके ऊपर मैं रख रही हूँ चांदी का वर्क, सिल्वर पेपर। आपको अगर पसंद है और आपके पास है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इससे टेस्ट में कोई चेंजेस नहीं आएगा, बट हाँ लुक वाइज ये बहुत अच्छा दिखेगा, एकदम वैसा ही दिखेगा जैसे हम लोग मार्केट से ख़रीद के लेकर आते हैं। अब मैंने इसके ऊपर सिल्वर पेपर लगा दिया है। लगाने के बाद अब हम इसे कट करेंगे। तो कट करने के लिए यहाँ पे मैं स्केल का यूज़ कर रही हूँ। स्केल को पहले हमें अच्छे से क्लीन करना है, उसके बाद जिस साइज़ का आपको चाहिए उस साइज़ के अकॉर्डिंग आप इसे कट कर लेना। तो ये सारा काजू कतली एक जैसा दिखना चाहिए, इसलिए मैं इस तरीके से स्केल से कट कर रही हूँ। आप सिंपल नाइफ से भी कट कर सकते हैं। अभी मैंने लंबा कट कर लिया है, उसके बाद मैं इसे इस तरीके से आड़े में भी कट कर रही हूँ। अभी मैं आपको एक पीस निकाल के दिखा रही हूँ। ये अभी हल्का कुनकुना गर्म है, बट आप इसे जब पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा उसी के बाद इसके पीसेस अलग कर लेना, तब ये और अच्छे से सेट हो जाएगा। अब हमारे सारे काजू कतली बन गए हैं। मैं इसे निकाल रही हूँ सर्विंग प्लेट में। आप भी इसे ज़रूर बनाइए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक, share और subscribe भी ज़रूर करें। Thank you.